एक कववा गिद के उपर बैठ कर उसकी गरदन को नौसता है लेकिन वो गिद कववे पे अपना टाइम वेस नहीं करता और अपने पंकों को फिलाता है और आसमान में और उचा जाने लगता है और धीरे धीरे वो और उचाई पर जाने लगता है और बहुत उचाई पर पहु और नीचा दिखाते हैं तुम उचा उड़ने के लिए बने हो तो अपने पंक खोलो और इतना उचा उड़ो कि वो लोग तुम्हारे आसपास भी न टेक पाए अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेर करके चायल को सब्सक्राइब जरूर करना